हेलो गाइस तो इस वीडिये में हम थ्री टायर अर्खिटेक्ट्चर टिपलाई करेंगे अन्द एवस क्लाउड तो इसके लिए हमने एक डाइग्राम क्रेट करें जिसमें एंड यूजर रिक्वेस्ट को सेट को रिक्वेस्ट करेंगा वो डियरेकटली इंटरनेट से इंटरेट को रिक्वेस्ट लोड बारेंस अरपर हैए धाए मोड़ानस रोख Thi स्वाइवल में पर चली जाए सिसमें आमाड़े इसीटी इनसां प्रेजेंट है और युश्यर को व्षॉ जो वी वी पी उसने रेक्वेस्ट किया है वह दिखेगा जिसमें से हम प्राइवटेशि उइस्टंस को हम skeptic each करें जिस्से इंट्रनेट left से connect हो जाएंगे और में प्राइवट क्रेट करेंगे जिसकी connectivity हम विशिट प्राइविट इस च्राइविट के साथ करेंगे 3306 फोल्ड और हमने पंगी इस स्टार का है जिससे कि हम इस प्राइविट इस टोइसे हम कर सके तो हमने इसका एक प्रोजेक्ट बन है सो मैं आप वह भेड़ कता हूं तो पहले स्टेप हम रहेगा वी पीक सेक्षेन, फेज बन वन जिस में हम एक वीपी certificate करेंगे जिस में दो private उआगे सब्नेट और public रहेंगे प्र इंटर्णेट के टेट करेंगे गोहिए है जो Свट रहेंगे आठीक सब्मेट करेंगे जो प्रेज क्रेट करेंगे तो हम पेज के साथ हम सुरू करते हैं पहला प्रेज हमारो फेज है तो मैंने अभी अभी एडेब्स काउंसल पर लागन किया है अभी मैं इसी टूप पे हो तो मैं भी फेज पेज आता हूं आख तो अस पर दिपिश फेज वन हम उसके इस अर्गिच्चर के लिए हम डिक्रेटीद एपी साथ करेंगे तो क्लिक अंदो ग्रेट वीपी सी option then choose the there are two options first one is the VPC only and the second one is the VPC and more so is key liya हम choose करेंगे VPC and more so इसका नेम हम रखते हैं 3Tire VPC 3Tire जिसका हम CIDR रखेंगे इसमें अविलिटी जोन दू चुछ करेंगे जिसमें पुब्ली समेट दो और प्राइवट समेट दो रखेंगे नेटी विट की बी कोई जरूरत नहीं है भी VPC and कोई की बीकोई जरूरत नहीं हो नेटीटी की जरूरत लेकिन हम सेपरेटली करेंगे और हम सब्सक्राइब करते हैं हम यहां पर एक बार उसका सब्सक्राइब का साइज देख सकते हैं यहां पर क्लिक की कोई जरूरत नहीं है सो यहां पर ट्वेंटीट भी कर सकते हैं सब्सक्राइब करते हैं तो यहां पर देखिए इसने इंट्रेट भी क्रेट कर देया है उसको अटेच भी कर दिया है और टेबल भी क्रेट कर देए करते हैं अब यहां पर हमारा पर शूड़ करते हैं यह हमारा भी दिया त्रिय ट्रायर इसका 06 स्वाना आखिए सेह सब्च्व करते है तो मैं यहां पर देखे हैं हमारे प्राइवेट दोस्पनेट क्रेट हो चुके हैं जिसमें राउट में कुछ भी नहीं सिर्फ लोकल अवेलेबल है और यहां पर देख सकते हैं पूब्लिक समेल से जहां पर आपका इंटरनेट गेटवेए अटेच है तो हमारा अभी एक स्टेफ बाके जो है नाट गेटवेए तो भी ओनेट गेटवेए भी हम क्रेट कर लेते हैं यहां पर देखें नाट गेटवे का ओप्शन है नाविगेशन पैनल पर हम क्रेट नेट गेटवे ओप्शन को चूज करेंगे यहां पर देखें माई थ्री टाइर नेट इसका नाप भी हमने रही दिया इसको अलवे जहाँ जबी आप नेट गेटवे करते हैं नों नेट गेटवे का पॉब्लिक सब्नेट ही चूज कर लें ना और एक्जांपल में अबे विपीसी पॉब्लिक सब्नेट में हाँ पॉब्लिक सब्नेट आपके चूज कर लें इलेस्टिक आइफी की अट्रेमेटली दे देगा रही नहीं देदा अलोकेट इलेस्टिक आइफी के आप्शन चूज कर देए और क्लिक आगें सो हमारा नेट गेटवे क्रेट हो चुका है मुठ यहां फो अन्या प्राइफ त्रक stubनेटगा किमा सब्नेत यहां में उम्याइर प्राइफिट समेट यहां पे आप ड्रक टेब्ल प्राइबिट आतो पल्त नियां पर क्लिक कर दो अ किन ने यहां प accounted for श्काइब्ट अप्शन चूज निसका N.0 अन्डर यहां पर लिए ऑप्षिन चुझा और यहां पर आपका नेट यज आ चुका है थ्री टायर निए टायर ने लाफ से उचिंज पर क्लिक कर देना ऍसेम हम दुस्तरे भी सब्मेट के लिए यही इस्टेप फॉल करेंगे घट राउट सेपमें राउट टेबल पर देना प्रीट हम यहां पे ओप्चन आएगा टो कर देना है यहां पैड अपको आपको ओल फ्रेट कर देना यहां आज पर दो प्रोजेक्ट प्राइन यहां पर हमने फेस्ट प्रोगान कंप्रेट करते हैं जो हम आ रहेगा इस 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 इसका नाम देदे प्राइव डिसी टू वान इसमें हम अभी Amazon की इमेज सेलेट करेंगे तो इस इंस्टेंस टाइम हम प्रीटायरी इलिजबिल रखेंगे की पेर हम एक्जिस्टिंग वाली चूज़ कर लेंगे यहाँ पे आपको नेटवर्स सेटिंग में आपको एडिट कर देना है जहाँ पे आपको नियू वालावी पीसे इडिट कर देना है और यहाँ पे आपको प्राइट सब्नेट चूज़ कर देना है प्राइट सब्नेट वन पुब मैं यहां पी HTTP, Anywhere और अभी HTTPS का भी रूल एड़े करेंगे यहां पी HTTPS और Anywhere option चुछ कर लेंगे एक बार आप पूरी सेटिंग रिवीव कर लेना करेंगे नाम रहेगा प्राइवेट इसी टू टू इसमें सेम हमें अमेजन के लिए इसमेर करेंगे यहां पेडिट पे कलिक करके न्यू अला वी सेट कर देंगे और यहां पर प्राइवीट सेकंड वाला सबोल चूस करेंगे और इसके लिए भी हम ऑला सिक्रेटिट करेंगे जो मैं आमने पहले वाला यूज क्या था लॉंच विजर्ट सेकंड यहां पर लॉंच यिस्टेस कर देंगे कैसे हमने अब ही दो प्राइविटी सीटिक्राइब स्बार्ण यहां भी पब्लीक समय पॉब्लीक सब्सक्राइब अप्राइबिक युज्ञ प्राइवेटी सुट्रिया अक्सीश करने के लिए यूज करेंगे सब्सक्राइब करेंगे पॉब्लीक यूज़ों आमाज़न की मेशन चूज करेंगे सेम हम की पेर यूज करेंगे कि सिक्रेट के रूप बें सेम यूज करेंगे अमे रिट्पी क्लिक कर देना यहापर यह पिन्यू अलव पिस्ट्रेट कर देना अप्रिक वाला सुच करेंगे अटॉज कर देंगे और रहेक्ट टू प्राइविटी इसीटुइंसे और एक पॉब्ली की सिटूइंसे हम्ने लांच कर दिया है तो अभी हम लॉड बैनेनसर पे जायेंगे जहाँ हम अभी एक लोड बानेंसर क्रेट करेंगे जो रहेगा एप्लिकेशन लोड बैनेसर अलब एह जो इस्से टूक लट आपको ड़न करना जहांब्स अपकर एक लोट बाइनसंग गी लोट बानेंसर का उप्शेंट रहता है हम्या पापी अभी क्रेड बाइनसर के ऐप्शेंट पर क्लीक करदेंगे जो आम्मांबी एप्लिकेशन दोड़ बैनेसर सेलेट करनेंगे ग्रेट अप्षेन इंटरेट पेस्पेसिंग रहेंगे उसे आईपी फॉर्म कि हमारा जो वीपी से वो सेलेट करेंगे हैं में सीकर्योटी गॡूप हम लांच वीजर्ट सेट करेंगे हुए हमने तर्गट क्रेट नहीं किया हैं रहा है यहां पर भी सो हम availability zone select कर देंगे सो जिसमें हम सिर्फ public subnet देंगे हम इसमें private subnet नहीं ही लेक सकते हैं क्योंकि net gateway जब load banancer को attach रहता है तो internet से access नहीं कर सकता load banancer so load banancer के subnet को सिर्फ internet gateway attach रहता है सो हम भी target group create करते है अभी target group में हमें हमारे अभी instances है तो हम instances से इसका option चूज कर लेंगे यहां पर हम नाम देते हैं target group target issue to इसका नाम देते हैं protocol ATP रखेंगे HTTP1 well checks हो बाइड डिफाल्ट ही लेगा next प्लिक करेंगे और create target group हो इसके बाद में हम इसमें instances add कर लेंगे सो अभी हमारा target group create को हम भी refresh कर देते हैं सो यहां पर हमने target group select कर लिया और हम यहां पर create load balancer option पर क्लिक कर देंगे सो अभी हमारा load balancer create हो रहा है वह भी provisioning state में है थोड़ी देर के लिए उड़ी को पहुच कर दें जब तो के अविलेबिल स्ट में नहीं आता है सो यहां पर हमारा जो लोड बैने सता हो create हो चुका है सो हम भी प्राइवट और पॉब्लिक EC2 में इस्ट्रस में connectivity create कर देंगे सो इसके लिए में पॉब्लिक सर्वर का पॉब्लिक IP हम कॉपी करेंगे और प्राइवट EC2 के security ग्रूप में हम एड़ कर देंगे एड़िटेंड बांड डूर्ट्स को क्रीक करके यहां पर हम यहां पर यहां पर और हम सेव कर देंगे प्राइवेट और पॉब्लिक सर्वर में भी केनेक्टिविटी कर देंगे दोनों के लिए सेम सिकर्विटी ग्रूप में एक मेंचिंजिस कर देंगे और हमें सब्सक्राइब करने के कोई ज़रूरत नहीं है तो हमनों अमार नेक्स्ट टेब है कि हम टार्गेट ग्रूप में हम इस सिट्विटी इंस से एड़ कर देंगे इंकल्ड याज पेंडिंग विलो औप्शन चूज कर लेना है और रेजिस्टर प्रेंडिंग टार्गेट तो सो टार्गेट अभी इनिशिलाइजिंग स्टेट में है और जब भी ए टार्गेट एक्टिव होंगे तब तक में के लिए मैं यह वीडियो को पहुच कर देता हूँ सो भी आप और दोनेशिलísimo ओंपतार्गेट से भी एली दिखा रहा हुच आपилось शो बभी नेक्स्ट सुआंक करेंगे सो हम लोड़ा बारेकर चैक करेंगे बनेशन हो मनाद है ऌनि सब्सक्राकाशन है और गोमपेत्राके प्रेस्ट्ष कishing सो यह देखिए हमारे रिजल्ट्स आ रहे हैं यह देखिए यह मेरा पहले ICT instance का आई-पी है सो यह मेरे पहले ICT instance का आई-पी है वह नेटी अब यह मैं इसे रिलेट कर दूँँगा है तो मेरे दूसरे ICT instance का आई-पी है सो भी हमारी जो वेबसाइट जो हमें हमने एच्टिफिक अंदर कॉंफिगर करेंगे सो वह भी हमारी वर्क हो रही है सो भी हमारा ला सेकंड फेज भी कंप्लीट हो चाका है थर्ड फेज भी कंप्लीट हो चाका है अब हम लास्ट फेज है वह भी आर्डिस क्रेट करेंगे अब करेंगे और अब करेंगे आँग करेंगे तो आपका क्रेंट डेट अब कर देना है आड़ेस के कंसुल थोड़ासा रोड़िंग के लिए टाइम लेता है यहाँ पर मैं मैं स्कुल्स रेट करूँगा यहाँ पर आपको मैं स्केल का ओर्जेंस रेट करना है जो मैं भी लेटिस्टी चूज़ करूँगा 30 वाला आपको मैं भी फ्रिटायर के लिए यूज़ करूँगा आपको यहाँ पर डेटाबेस का नेम दे सकते हैं जो मैंने भी डेटाबेस नेम रखा है अब आपको यहाँ पर मास्टर वीजर का पासफ़ोड अड्मीन और उसका पासफ़ड जै सकते हैं कि मैंने पासफ़ोड भी डाला है अब यहाँ नेक्स्ट मैंने dbt3 त2-µाइक्रो में स्रिट करूँगा यहां पे स्टोरेज 20 GB मेंस बाइड डिफॉल्ट है सो मैं वही रखूंगा सबसे कम वाला सो हम विपीसी अभी थ्री टायर वारा चूज करेंगे हम डिफॉल्ट विपीसी हमने जो थ्री टायर के लिए क्रेट कहा है वही चूज देंगे सिक्रूटी ग्रूप भी डिफॉल्ट ही रखेंगे इसके लिए हम इसका पॉब्लीक एक्सिज नहीं देंगे हम पॉब्लीक एक्सिज नूब रखेंगे सर्टिपिकेट ऑप्शनल यह जो प्रता है और यहांपे हम क्रेट डेटबेस करें क्लिक करेंगे मैं भी मेरा पास्वोर्ड थोड़ा सा घ्लिट हो चुका है सो मैंने वह क्रेट कर दिया अभी क्रीट डेटबेस प्रक्लिक कर दिया ना सो और डेटबेस क्रेट होने के लिए थोड़ा सा टाइम लगता है 10-15 निट्स लगता है आर डेटबेस को सो तब तक के लिए मैं यह उडियो को पास्ट कर रहा है और फिर हम आर डेटबेस और इंस्टिट इंस्टिविटी कर देंगे तो यहां पर हमारा जो आर डेटबेस हो और क्रेट हो जगा है सो मार डेटबेस की और प्राइवटी स्टिविटी इंस्टिविटा भी करने जा रहे हैं आपको प्राइविटी स्वेटी इस्टेंस के प्राइविट आइक पी को कॉपी करके आपको आड़ इसके सिक्रूटी ग्रूप में एड़ कर देना है एडिटिंग बनो डूट स्पे के जाके आपको IP से टिकर के यहाँ पर 3306 फोड़ पर उसे अलोग कर देना है सेम यहाँ पर दूसरी स्वेटी इस्टेंस का और सेव कर देना है संचेक चेक करते अभी की कोनेटी हो चूक है नहीं सो यहाँ पर मेरा कंस्वल है सो मैं पहले भी पप्लिक को लॉग हिन हेता हूँ करे नहीं भाभ्लील उसमे भी प्राओंप unacceptable कर चुक्क हैं मुद्प क्लोज कम कर देते हैं यह मेरा private server SSI पनाए और उसका IP सुदो है जो हमने भी टेनेट का माणडे जो चेक करने के लिए हम यूज करते हैं है जो भी आरडीस पर जाके हम आरडीस का इंपन कोपी करें हो आगाँ गाँ आगाँ अभी के हैं अभी है तो यहां पर में रपर डापस है और यहाँ पर मेरा end point है सो हम इसे copy कर देंगे ctrl c और यहाँ पर चेक करते है तेलनेट इसका आर्डिस्क का end point और 33064 नंबर पर चेक कर देते हैं तो यह देखे connected to the database तो हमारा आर्डिस्क के database के connected भी हो चुगे मतलब में मैंने सक्सेस्प्रों ठीटायर आर्टेक्चर कंप्यूट कर रहे हैं तो आपको इसके इसमें कोई भी इशूस फेज हो रहे हैं कोई वीडाउट से तो कमेंट सेक्सें में बजरू बता रहा थैंक्यों पर वाचिंग इस वीडियो प्लीस सब्सक्राइब चैनल बाइ